हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका इस वीडियो पे। आज के इस वीडियो पे हम पढ़ने वाले Peripheral Devices के बारे में। ये आपका सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कंप्यूटर का हिस्ट्री और जनरेशन ऑफ कंप्यूटर पढ़ा था और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ी थी फर्स्ट लेक्चर में कंप्यूटर से रिलेटेड, मेनली हिस्ट्री पढ़ी थी आपने और टाइप ऑफ कंप्यूटर पढ़ा हुआ था। ये फर्स्ट लेक्चर में था। आज के इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Peripheral Devices, जो आपके सिलेबस में भी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Peripheral Devices क्या होती हैं? वो डिवाइसेस जिसके थ्रू हम कंप्यूटर में इनपुट देते हैं या फिर हमको जिसके थ्रू आउटपुट मिलता है, वो कहलाती हैं आपकी Peripheral Devices। ये डिवाइसेस सिस्टम से कनेक्ट होती हैं बाया पोर्ट। बाया पोर्ट किस में कनेक्ट रहती हैं? मदरबोर्ड में। और ये सीपीयू वाला पार्ट हो गया, मदरबोर्ड में कनेक्ट रहती हैं बाया पोर्ट। और दूसरी चीज़, ये वायरलेस भी कनेक्ट हो सकती है। आज के समय में आपने वायरलेस कीबोर्ड, वायरलेस माउस देखा होगा, वो क्या होती है? वायरलेस हो जाती है, तो उसमें पोर्ट से कनेक्शन नहीं रहता, वो डायरेक्ट ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाती है। तो ये तो हो गई आपकी Peripheral Devices। Peripheral Devices में आपको मेनली कौन कौन सी चीज़ों को ध्यान रखना है, नाम ध्यान रखना है, कौन सी डिवाइसेस इनपुट डिवाइसेस है, कौन सी आउटपुट डिवाइसेस है। सेकंड, आपको एक जनरल उनका यूज आपको समझ में आना चाहिए। और थर्ड इस है आपका कुछ स्पेशल डिवाइसेस है, जैसे कीबोर्ड हो गया, टाइप ऑफ प्रिंटर्स हो गए, और कुछ फुल फॉर्म आपको ध्यान रखना है। इतने में आपका सिलेबस हो जाएगा कंप्लीट। तो बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इतने में आपको की चीज़ें कवर हो जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इनपुट डिवाइसेस से। तो फर्स्ट तो आप नया नाम ध्यान रख लो, कौन कौन सी इनपुट डिवाइसेस हैं। इनपुट आप पहले जान लो क्या क्या आप दे सकते हो। तो इनपुट क्या क्या हो सकता है, इनपुट डाटा हम कुछ भी देंगे तो क्या क्या हम डाटा दे सकते हैं। फर्स्ट तो ये अल्फ़ाबेट हो सकता है, ए टू जेड हो सकता है फर्स्ट। सेकेंड हम नंबर इनपुट दे सकते हैं। थर्ड आपका कुछ भी इमेज हो सकता है, इमेज बेस, या फिर फोर वीडियो हो सकता है, या फिर फाइव आपकी वॉइस हो सकती है। इतना ही डाटा हमको इनपुट कराना है, ठीक। तो ये डाटा जितना भी है इसको इनपुट कराने के लिए अलग-अलग डिवाइसेस हैं। कुछ में दो से तीन चीज़ें एक साथ इंटर हो हो जाएंगी, या फिर कुछ के लिए स्पेशल डिवाइसेस होंगी। तो वही डिवाइसेस को हम पढ़ेंगे इनपुट डिवाइसेस में, ठीक ना। और कुछ स्पेशल पर्पज़ डिवाइसेस होती हैं। तो first is keyboard. Keyboard is very important, उसको डिटेल में पढ़ेंगे आगे। तो कीबोर्ड से हम अल्फ़ा न्यूमेरिक जितने भी कैरेक्टर है वो इंटर कर सकते हैं, स्पेशल कैरेक्टर भी इंटर कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका कीबोर्ड। कीबोर्ड के बाद फिर माउस। माउस क्या है? एक पॉइंटिंग डिवाइसेस है, पॉइंटिंग डिवाइस है जिसके थ्रू हम इंस्ट्रक्शन इंटर करते हैं। कोई हम डाटा नहीं इंटर करते हैं, इंस्ट्रक्शन इंटर करते हैं। जैसे आपका मॉनिटर में, जैसे अब ग्राफिक यूजर इंटरफेस है, तो आप कोई भी फाइल यहाँ से मूव कराना हो या फिर उसको सेव करना हो या फिर कोई न्यू फाइल आपको इंटर करानी हो, ये सब जो भी जितने भी इंस्ट्रक्शन हैं वो हम इंटर करते हैं माउस के थ्रू। अब माउस में एक चीज़ और ध्यान कर लो, आप ध्यान रख लीजिए। तो माउस में पहले माउस होते थे, उसमें क्या होता था माउस में कि नीचे एक बॉल रहती थी, उसका मूवमेंट होता था। अब क्या हो गई है, अब हो गया है ऑप्टिकल सेंसर नीचे रहता है। जब भी आप माउस आप उल्टा करके देखोगे कि रेड कलर की लाइट जलती रहती है।
वो क्या है, ऑप्टिकल सेंसर रहता है, उस पर कितने टाइम में रिवर्स होके आ रही है लाइट, उसके थ्रू वो जज करके उसका मूवमेंट कराता है कर्सर का, ठीक। ये हो गई आपकी माउस। माउस के बाद जॉयस्टिक, आपने गेम बहुत खेला होगा, एक स्टिक टाइप की रहती है। माउस में क्या है कि सरफेस में आपको मूव कराना पड़ता है, जैसे ही आप मूव कराओगे उसी डायरेक्शन में आपका कर्सर भी मूव करेगा। बट जॉयस्टिक में आप एक जगह पे रख दीजिए, एक स्टिक रहती है, उसको जिस डायरेक्शन में आप मूव कराएंगे उसी डायरेक्शन में आपका कर्सर भी मूव होगा, और प्लस ऊपर आपकी एक इंटर करने के लिए बटन भी रहती है। तो ये होगी जॉयस्टिक, मेनली गेम में यूज करते हैं। तीसरा है ट्रैक बॉल। जो पहले आपका आता था माउस, उसी को आप उल्टा करके रख दो और बॉल को कर दो ऊपर, तो वो क्या हो जाएगी आपकी ट्रैक बॉल। अब हमको सरफेस में मूव नहीं कराना है, अब हम क्या है बॉल को ही सिर्फ मूव कराएंगे, उसी से हमारा क्या है कर्सर का मूवमेंट होगा, ठीक। इसके बाद आपको पढ़ना है light pen. Light pen simple एक पेन होती है जिसको आप मॉनिटर में आप सिर्फ उसी के थ्रू मूवमेंट करा सकते हो। लाइट पेन के बाद स्कैनर। स्कैनर आप सभी को पता है, बहुत यूज करते हो। कोई भी हार्ड कॉपी है उसको हम स्कैन करने में, उसको डिजिटल फॉर्म में चेंज करने में। माइक्रोफोन आपकी जो भी वॉइस कमांड है उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में चेंज करता है। मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिवाइस है, इसका फुल फॉर्म भी याद रखना, M I C R, magnetic ink character reader. ये यूज कहाँ पे होता है? ये चेक में यूज होता है। बैंक चेक जो भी मिलते हैं उसमें नीचे आप देखोगे कि स्पेशल कैरेक्टर से चेक नंबर, आपका अकाउंट नंबर और, और डिटेल रहती हैं, वो कहलाती है चेक नंबर। आपका नीचे जो रहता है वो क्या है आपका, उस चीज़, वो एक स्पेशल इंक से, मैग्नेटिक इंक से बनता है, जो आप जनरल उसका फार्मूला नहीं जान सकते हो। उस चीज़ को रिकग्नाइज़ करने के लिए यूज होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, कि ऑथेंटिक है, कहीं डुप्लीकेसी तो नहीं है, ठीक। इसमें स्पेशल कैरेक्टर भी होते हैं और वो इंक भी रहती है। जब वो दोनों चीज़ें रहेंगी तभी वो जज करके उसको पास करेगा। इससे क्या मैनुअल वर्क ख़त्म हो गया है और आपको ऑटोमेटिक ही जितनी भी चेक है, चेक जितनी भी चेक है वो सही है कि नहीं उसको आप चेक कर सकते हो। एक आप मूवी देखना catch me if you can, उसमें दिखा कैसे फर्जी किया पहले होता था, जब तक एम आई सी आर नहीं था तो चेक का कैसे फर्जी होता था। फिर optical character reader, optical character reader में स्कैन में क्या होता है कि सिर्फ आप उसकी फ़ोटो स्कैन कर सकते हो, ठीक ना। ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर में जो भी कैरेक्टर लिखे रहते हैं वो सीधे आप स्कैन या फिर कन्वर्ट कर सकते हो जो भी डाटा है उसको डिजिटल फॉर्म में। ओ एम आर सीट, अभी आप पेपर देने जाओगे इसको तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं। ऑप्टिकल मार्क रीडर, जो भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले पेपर रहते हैं वो स्पेशल पैटर्न को जज करता है O M R sheet number. और कॉपी भी आपकी जितनी चेक होती है ये ऑप्टिकल मार्क रीडर से चेक होती है। Bar code reader, bar code देखा होगा, कोई भी आप सुपर मार्केट से सामान या फिर कहीं से भी सामान खरीदते हो तो पीछे एक ऐसी लाइनें बनी रहती हैं, लाइनों में विड्थ किसी में ज़्यादा रहेगी किसी में कम रहेगी और एक नंबर नीचे लिखा रहता है। इसमें पूरी प्रोडक्ट की डिटेल रहती है, क्या प्राइसिंग है, क्या सब कुछ डिटेल उसमें रहती है।
इस चीज़ को स्कैन करने के लिए आपका एक शॉपकीपर रखा रहता है स्कैनर, ये चीज़ कहलाता है बार कोड रीडर। ये स्कैन करता है, इसमें पूरी आपकी इन्फॉर्मेशन रहती है, ये सेंड करता है आपको कंप्यूटर में। इसके बाद स्टाइलस, स्टाइलस जैसे आप यूज करते हो सिंपल मोबाइल में भी पहले यूज होता था और लैपटॉप में भी आप यूज करते होगे स्टाइलस, जिससे आप पेन रहती है उससे आप मूव कराते हो चीज़ों को। सिंपल आप लाइट पेन कह सकते हो, पर लाइट पेन की तरह नहीं काम करता, स्टाइलस में अलग फंक्शन रहता है। वेब कैम, वेब, वेब कैम क्या है, विजन इनपुट डिवाइसेज है, मीन्स जो भी सामने वर्चुअली चल रहा है वो चीज़ इनपुट होती है, either it is image और वीडियो। इसके बाद अब आप आ जाइए तो माइक्रोफोन, तो माइक्रोफोन तो पढ़ लिया है। फिर ग्राफिकल टैबलेट, टैबलेट क्या होती है कि टैबलेट में क्या होता है कि एक स्टाइलस के थ्रू एक स्पेशल सरफेस में या फिर स्पेशल डिवाइस में आप जो भी चीज़ें यहाँ पे लिखते हो, जो भी मूवमेंट करते हो, वो चीज़ सीधे आपका कंप्यूटर सिस्टम में दिखती है या फिर मूव होती है। अब है इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, सिंपल जैसे आप एटीएम स्वाइप मशीन जो होती है वो आप जान जाओ कि electronic card reader. Speed recognition devices पढ़ लिए, microphone, biometric devices, Aadhaar card बनवाया होगा, आपकी जितनी फिंगरप्रिंट, आई स्कैनर, जितनी भी चीज़ हुई इसको रिकॉग्नाइज करने के लिए बायोमेट्रिक डिवाइस होती है। तो ये हो गई आपकी क्या इनपुट डिवाइसेस। तो इनपुट डिवाइसेस में कीबोर्ड आप पढ़ लो, कीबोर्ड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो कीबोर्ड में क्या होता है, की रहती है, ठीक, की रहती है की एवरी की का, हर की का एक नंबर रहता है, क्या A S C I I number रहता है। ए एस सी आई आई का फुल फॉर्म ध्यान रखिए, American standard code for information interchange, ये पूछा भी गया है क्वेश्चन, ठीक। वो की रहता है, तो जैसे ही आप प्रेस करते हो ना तो वो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल सेंड करता है बिट पैटर्न में आपका सिस्टम में, उसी चीज़ को रिकग्नाइज करके आपके मॉनिटर में आउटपुट दिखा देता है जब भी आप कोई चीज़ क्लिक करते हो। इसमें की ध्यान रखनी है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी टॉगल की से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है। तो कैप्स, नम और स्क्रॉल, ये तीन की कहलाती हैं आपकी टॉगल की। मेनली यूज कब होती हैं, मेनली जो भी विजन इम्पेयरमेंट पर्सन है उनके लिए यूज होता है। जब आप टॉगल की ऑन कर दोगे सिस्टम में ना, तो जब भी इनको प्रेस करोगे तो आप एक वॉइस आती है, एक साउंड होता है, तो ये बहुत हेल्पफुल होता है इनके लिए। तो टॉगल की ध्यान रखना, कैप्स, नम और स्क्रॉल, ये तीन चीज़ें क्या हैं टॉगल की। टॉगल की के बाद मॉडिफायर की, मतलब जैसे आप मॉडिफाई कर सकते हैं शिफ्ट, अल्ट, कंट्रोल, मीन्स अगर आपको स्मॉल केस से लोअर केस करना है, स्मॉल केस से अपर केस करना है, या फिर कोई भी चीज़ इनके कॉम्बिनेशन में यूज होती हैं, ये इंडिविजुअल नहीं कॉम्बिनेशन में यूज होती हैं आपकी अल्ट, कंट्रोल और शिफ्ट। अल्फा न्यूमेरिक की आपको पता ही है, ए टू जेड ट्वेंटी सिक्स होती हैं और जीरो टू नाइन दस नंबर होते हैं आपके। फिर आता है फंक्शन की, तो फंक्शन की में कुछ की के ये ध्यान रखना आप। एफ वन जनरली यूज होता है हेल्प की के लिए, एफ फाइव रिफ्रेशमेंट के लिए, एफ सेवन स्पेल या ग्रामर चेक के लिए, एफ इलेवन फुल स्क्रीन के लिए। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एफ वन किसके लिए यूज होता है, हेल्प के लिए, और एफ इलेवन क्या होता है, फुल स्क्रीन के लिए। F twelve open save as window in a Microsoft Word में।
अब आता है स्पेशल की में, तो स्पेशल नंबर रहते हैं जो, और नेविगेशन की, नेविगेशन की होती है जैसे ये up down, page up, page down, home, in, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये नेविगेशन करने के लिए, मीन्स सिस्टम कर्सर आपको उसको मूव करने के लिए ये होती है नेविगेशन की। तो इतना ध्यान रखना है आपको कीबोर्ड से। कीबोर्ड के बाद फिर जब आपका सिस्टम प्रोसेस कर लिया, प्रोसेस करने के बाद आपको आउटपुट देता है। तो आउटपुट आप दो तरीके से ले सकते हो, एक ले सकते हो आप सॉफ्ट कॉपी या फिर ले सकते हो हार्ड कॉपी। तो जो हार्ड कॉपी मिलेगी तो आप उसको टच करके फील कर सकते हो, ये मिलेगी आपकी प्रिंटर से, प्लॉटर से, ठीक। और सॉफ्ट कॉपी मिलेगी आपको जो आपको दिखे, तो वो कैसे दिखेगी, मॉनिटर से मिल सकती है या फिर आपको स्पीकर से मिल सकती है या तीसरा प्रोजेक्टर्स पे आपको मिल सकती है। तो ये आपको चीज़ें हो गई क्या, आउटपुट। तो आउटपुट डिवाइसेस में आपको पढ़ना है मॉनिटर। मॉनिटर क्या होती है, सिंपल जो टीवी स्क्रीन रहती है जिससे, जिसको कंप्यूटर कहते हैं हम, जिसमें चीज़ें दिखती हैं, वो कहलाता है मॉनिटर। मॉनिटर के बाद प्रिंटर। प्रिंटर सबने देखा ही होगा, सॉफ्ट कॉपी को हार्ड कॉपी में आपको प्रिंट करते हैं। प्रिंटर के टाइप नीचे पढ़ेंगे। प्लॉटर, प्लॉटर ध्यान रखना है, जो बहुत बड़ी बड़ी मेनली इंजीनियरिंग या फिर आर्किटेक्चरल जो भी डिज़ाइन रहती हैं बड़ी बड़ी, वो सब होती हैं आपकी प्लॉटर से, या फिर बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें, इतना बड़ा तो आपका इस प्रिंटर मिलेगा नहीं, तो वो चीज़ें आपकी होती हैं, वो ड्राइंग बनती हैं आपकी किससे, प्लॉटर के, जिसमें आपको बहुत एक्यूरेसी चाहिए होती है। फिर स्क्रीन इमेज प्रोजेक्टर हो गया, वॉइस रिस्पॉन्स सिस्टम में आपका स्पीकर हो गया। तो ये हो गई आपकी आउटपुट डिवाइसेस। उसमें आपको मॉनिटर आप पढ़ लेना। मेनली तो मॉनिटर में तीन चार फुल फॉर्म है। सबसे फर्स्ट है कैथोड रे ट्यूब। पहले आपने टीवी देखी होगी, जिनके घर में पुरानी टीवी होगी, एक ऐसी टीवी होती थी, ये इतनी मोटी सी टीवी होती थी, ये कहलाती थी कैथोड रे ट्यूब। इसमें क्या होती थी, रे होती थी और यहाँ पे फास्फर कोटेड सरफेस होती थी। जब इसमें रे स्ट्राइक करती थी तो वो एक कलर आपको शो करता था, वो है कैथोड रे ट्यूब। फिर आई, फिर फ्लैट टीवी आना हो स्टार्ट हो गई, तो फिर थिन फिल्म ट्रांजिस्टर याद रखना, फिर LCD TV, liquid crystal display, जो स्क्रीन में आप टच करते हो तो लिक्विड लिक्विड जैसे दिखते हैं ना, वो एलसीडी है। फिर अब जो आना स्टार्ट हो गई है एलईडी, लाइट इमिटिंग डायोड, इनके फुल फॉर्म ध्यान रखना। और latest technology OLED, organic light emitting diode, तो फुल फॉर्म ध्यान रखना, और ज़्यादा कुछ पूछा नहीं जाता। अब आते हैं प्रिंटर। प्रिंटर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रिंटर दो तरीके होते हैं, एक होता है इम्पैक्ट प्रिंटर, एक होता है नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट का मतलब क्या होता है, जिसमें आपको स्ट्राइक करती हैं कोई चीज़ें, मतलब छू के, जैसे पहले होता था ना टाइपराइटर, टाइप करता था, एक एक चीज़ें छूती, पीछे से एक पिन स्ट्राइक करती थी, वो कहलाता है इम्पैक्ट। और नॉन इम्पैक्ट हो गया जिसमें चीज़ें आपकी स्ट्राइक नहीं करती हैं, ठीक। तो इम्पैक्ट में दो आपके सब डिविजनल हो गए, एक हो गया लाइन, एक हो गया कैरेक्टर। तो लाइन में आपका क्या हो गया, ड्रम प्रिंटर, एक हो गया चैन टाइप। ड्रम में आपका क्या होता है, एक ड्रम होता है, उसमें आपके कैरेक्टर रहते हैं और वही कैरेक्टर लाइन और कैरेक्टर बता देता हूँ। लाइन में क्या होता है कि लाइन प्रिंटर में कि एक साथ एक लाइन प्रिंट होती है और कैरेक्टर प्रिंटर में एक कैरेक्टर एक समय में प्रिंट होता है, कैरेक्टर बाई कैरेक्टर प्रिंट होता है, ठीक। अब लाइन प्रिंटर में पढ़ते हैं तो ड्रम और चैन टाइप होता है। तो ड्रम में क्या होता है कि एक ड्रम होता है, उसमें वो रोटेट करता है और इसी में पूरा आपके एक लाइन में पूरा ऐसे कह दो आपकी पूरा इसमें अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिक और जितने भी स्पेशल कैरेक्टर हैं वो रहते हैं। तो जो <coughs> सॉरी ये क्या है, पेज जब आप यहाँ पे रखते हो तो ये इंडिविजुअल की स्ट्राइक करती है, तो डिफरेंट डिफरेंट की स्ट्राइक करती है, उससे आपका प्रिंट होता है। चैन टाइप में चैन रहती है, उसमें अल्फ़ा न्यूमेरिक की रहती हैं, वो स्ट्राइक करती रहती हैं इसमें, ठीक। और अब आते हैं कैरेक्टर प्रिंटर में। तो कैरेक्टर प्रिंटर में डॉट मैट्रिक्स होता है। डॉट मैट्रिक्स देखोगे छोटी छोटी डॉट से जैसे कोई चीज़ बनी रहती है। रेलवे टिकट आपने ली होगी ना स्टेशन की, स्टेशन टिकट जो मिलती है उसमें जो भी प्रिंटिंग होती है वो होती है डॉट मैट्रिक्स से। उसको ध्यान से देखना तो एक छोटी छोटी ऐसे करके बना होगा, ऐसे करके प्रिंट होगी। और फिर है डेजी व्हील। डेजी व्हील क्या होता है कि एक ऐसा व्हील होता है जिसमें सब कैरेक्टर ऐसे लिखे रहते हैं और ये व्हील रोटेट करता रहता है और जो कैरेक्टर जहाँ पे प्रिंट करना रहता है वहाँ पे वो स्ट्राइक करता जाता है पेपर के सामने। इसकी स्पीड मेजर की जाती है लाइन प्रिंटर की लाइन पर मिनट में, कैरेक्टर प्रिंटर की कैरेक्टर पर सेकेंड में, और जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है उसकी पेज पर मिनट में स्पीड मेजर की जा सक जाती है। ये ध्यान रखना, ये पूछा जाता है क्वेश्चन। नॉन इम्पैक्ट में कोई इम्पैक्ट नहीं होता। Laser jet printer printer ink jet printer और थर्मल प्रिंटर, इसमें इम्पैक्ट नहीं होता। इंक इंक आपकी कर देते हैं और दूसरा लेज़र के थ्रू हो जाता है, और तीसरा थर्मल में आपका टेम्परेचर सेंसिटिव पेपर रहता है, उसमें एच पर आपकी जो भी स्पेसिफिकेशन है, रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से प्रिंट होता है। और क्वालिटी ऑफ प्रिंटर आप मेजर करते हैं डीपीआई में, डॉट पर इंच। और कुछ बोथ इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी हैं, जैसे modem, modulator, demodulator. Input output कैसे है, इससे आप अपलोड भी कर सकते हैं और दूसरा डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक। डिजिटल कैमरा हो गया, जीरोक्स मशीन, स्पेशली वो मशीन जिसमें आपका प्रिंट भी निकलता है और दूसरा स्कैन भी आप कर सकते हो दूसरी जगह से, ठीक। तो ये हो गई आपकी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। अब आते हैं थर्ड चैप्टर में। तो थर्ड चैप्टर करेंगे कल। ये यही था आज के लिए इंपॉर्टेंट चीज़। मेनली इसमें कुछ है नहीं खास, नाम बस आप ध्यान रख लेना कि कौन सी इनपुट डिवाइसेस हैं, कौन सी आउटपुट डिवाइसेस हैं, इनके नाम ध्यान रख लेना। और एक जनरल आइडिया तो आपको होगा ही, इतने दिनों से सिस्टम तो सभी चला रहे हैं तो एक जनरल आइडिया है ही।
और क्या पढ़ना है, टॉगल की ध्यान रख लेना। टॉगल की के अलावा फंक्शन की दो तीन फंक्शन के अलावा टाइप ऑफ प्रिंटर कि कौन सा लाइन टाइप प्रिंटर है, कौन सा कैरेक्टर प्रिंटर है और कौन सा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है, तो ये ध्यान रख लेना। और इनकी स्पीड जैसे पेज पर मिनट किसी में है, कैरेक्टर पर सेकेंड की स्पीड ध्यान रख लेना। बाकी बहुत ज़्यादा कुछ है ही नहीं, इतना छोटी सी चीज़ है ये, और ये सबको पता भी है पहले से, तो कुछ ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। अब मिलते हैं कल नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो तो लाइक कर देना, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आगे भी वीडियो मिलते रहेंगे इसी तरह की आपके से related. Okay, thank you, thank you for watching.